Chhattisgarh प्रदेश में धर्मांतरण पर राज्यपाल Anusuiya Uikey ने जताई है गहन चिंता। बता दें कि सामाजिक संगठनों और अन्य लोगों की शिकायत मिली है। कहा, मैंने मुख्यमंत्री और डीजीपी को पत्र लिखा है। आदिवासी भाई बहनों को बहला फुसलाकर धर्मांतरण कराते हैं तो यह गैर कानूनी है। बस्तर के मांझी पुजारियों और बस्तर महाराज कमल भंजदेव से सुनी धर्मांतरण की शिकायत पर राज्यपाल ने कहा कि आपकी बातों पर बहुत चिंता है। अनुसूचित जाति क्षेत्रों में राज्यपाल संरक्षक होती है। मेरी जिम्मेदारी यह है कि आप लोगों की अधिकारों का हनन तो नहीं हो रहा है। क्या सरकार की योजनाएं पहुंच रही है या नहीं? अगर ऐसा नहीं है तो मैं संज्ञान लूंगी।
बस्तर संभाग के करीब 7 जिलों के माझी और चालकी आए हैं। और ये माझी का ये जो हमारे जन आदिवासी समाज में माझी का वो ये रहता है कि इनके अंदर में 100 से ऊपर गांव का ये निर्धारण नेतृत्व करते हैं और ये जो चालकी रहते हैं उनके असिस्टेंट के रूप में काम करते हैं। और जो मेमरीन जो महिला विंग है वो महिलाओं के बीच में और रानी जो की व्यवस्था को जैसे उस जमाने में देखते थे 1400 सन का ये जो परंपरा चली आ रही है, तो आज इन लोगों ने यहाँ आकर, और मुझे अभी मैं जब दशहरा में गई थी तो तब उन्होंने मिलने की इच्छा व्यक्त की थी कि हम चाहते हैं कि आपको हम राजभवन में मुलाकात करना चाहते हैं। और हमारी अभी बहुत सारे लोग नहीं आए हैं, काफ़ी संख्या में है, इनकी संख्या कितनी लगभग 80 माझी हैं और चालकी और उनके सहयोगी 80 हैं।
80 माझी, 80 हैं उनके सहयोगी 80।
तो ये लोगों ने आपके समक्ष देखिए हर चीज का बड़ा विस्तार से इन्होंने अपनी व्यथा को रखी है कि आज जो इनकी अपनी ये देवी देवता और ये जो इनको मतलब वहाँ पर यही मान्यता कहना चाहिए पूरे गांव के लोगों को बीच में ये सारे देवियों देवताओं की स्थापना करते हैं। और पूरे संभाग में जब दशहरा का मैदान होता है तो ये सब लोग संगठित हो जाते हैं और बड़े धूमधाम के साथ ये अपनी अपनी आस्था के अनुसार ये मनाते हैं। और जहाँ पर कभी किसी की संकट आ जाता है तो शायद मुझे ऐसा जो जानकारी मिली है कि आपने कभी इस बात को भी नहीं देखा होगा कि कोई यही लोग जो गांव के देवता के रूप में जो स्थापित होते हैं वहाँ पर देवता का ये रहता है फर्ज कि वो वहाँ के गांव के लोगों की शांति और सुरक्षा बनाए रखे और वहाँ की समस्या लोगों के साथ कोई आपदा ना आए, पीड़ा, तो वो पूरे गांव का एक मान्यता है। अगर कोई देवता ऐसा लगता है इनका कोई समय समय पर इनकी एक सुनवाई होती है, मुकदमा होता है, तो वो मुकदमे में और वो देवता अगर वहाँ के लोगों के साथ अगर उनका ठीक से लाभ नहीं मिलता है या नहीं कर पाते तो वो देवता को दंड भी दिया जाता है, ये मान्यता है, और उनको जमीन में गाड़ दिया जाता है। तो ये उस मतलब समय से ये परंपरा चली आ रही है। लेकिन आज वर्तमान में जो धर्मांतरण को लेकर ये जो बात इन्होंने रखी है, जो बार बार मैंने पहले भी आपके मीडिया के माध्यम से कहा था कि बहुत सारे लोग, संगठन के लोग, जनप्रतिनिधि लोग, और आज इतनी बड़ी संख्या में माझी और चालकी लोगों ने आपके महाराजा हमारे कमल भंज साहब जी के नेतृत्व में इतने सारे लोग आए हैं जो उस क्षेत्र के माने हुए रहते हैं, और उन्होंने बताया कि किस तरह से इलाज के नाम से लोगों को बहकाना, और जो अनुसूचित क्षेत्र है अपने आप में पांचवी अनुसूची क्षेत्र में संवैधानिक अधिकार दिया गया है कि इनकी जमीन, ट्राइबल की जमीन आदिवासी की आदिवासी ही खरीदेगा, और पांचवी अनुसूची में ग्राम पंचायत को पूरा अधिकार दिया है, कॉन्स्टिट्यूशनल जो कानून बना है पार्लियामेंट का, उसके बावजूद भी इनके साथ कभी-कभी इनकी शिकायत करने जाते हैं तो उल्टा प्रशासन के द्वारा इन्हीं के ऊपर कार्रवाई की जाती है। तो ये तो गलत है। और इस दिशा में मैंने फिर कुछ पूर्व में भी कहा था कि मुख्यमंत्री जी और डीजीपी और इनका मैंने ध्यान आकर्षित किया था, तो इस पर भी संज्ञान में मैं कहूँगी कि मुख्यमंत्री जी के संज्ञान में बात आई है और उन्होंने सख्त निर्देश, अभी आईजी और पुलिस प्रशासन की जो बैठक हुई थी कॉन्फ्रेंस, और वहाँ पर उन्होंने कहा कि कोई इस तरह का घूमता पाया जाएगा जो इस तरह के लोगों को बहकाने का काम करेगा, उसको सख्त कार्रवाई करने का प्रशासन को निर्देश भी दिया है। और ये बेचारे लोगों की ये जानकारी नहीं है। अब कम से कम इनके एक उम्मीद जागी है कि अब कोई सुनने वाला है, कोई हमें संरक्षण देने वाला है। और इनकी तमाम व्यथा को देखकर और जो आने वाले समय में एक बहुत विकराल रूप हो सकता है, आज हमारे एक ही समाज के लोग ही आपस में टकराएंगे तो ये कितना बड़ा वहाँ एक सांप्रदायिकता की इस तरह की स्थिति पैदा हो सकती है। आज जो लोग धर्म परिवर्तन कर लिए हैं, वहाँ का जो समाज का जो लोग हैं कि ये हमारी संस्कृति, हमारी परंपरा को सब त्याग दिया है, इसलिए हम अपनी जमीन में इसको दफन नहीं होने देंगे। और ये इसको लेकर बहुत जगह मतलब दंगे फसाद की स्थिति भी निर्मित हो रही है। तो ये चेतावनी देने मेरे पास आए हैं।